हेलो स्टूडेंट्स, आज का अपना जो टॉपिक है वह है ग्रुप डिस्कशन और ये टीचिंग का जो थर्ड मेथड है, इससे पहले अपने जो लेक्चर मेथड है या जो डेमोन्स्ट्रेशन मेथड वो देखा था, ठीक है। तो अपन जो ग्रुप डिस्कशन जो है, अपन इस पहले अपन इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं, है ना। तो ग्रुप डिस्कशन इसका इंट्रोडक्शन की अगर अपन बात करें, ठीक है, तो group discussion is an effective method of teaching and considered a learner centered approach of the teaching learning process. In a group discussion, a number of learners interact face to face to achieve specific educational objectives. ठीक है, मीन्स मतलब एक ग्रुप डिस्कशन अपन किसको कहेंगे, है ना, कि भी कोई भी जैसे मोर देन टू मेंबर, है ना, दो से ज़्यादा जो मेंबर, थ्री या फोर, फाइव, सिक्स, टेन, मतलब अपन ट्वेंटी तक कह सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी जो मेंबर या फिफ्टीन मेंबर जो है वो एक जगह मतलब एक ग्रुप बनाते हैं वो, ठीक है। और ग्रुप बनाने के बाद मतलब जितने भी जो मेंबर होते हैं वो अपन कह सकते हैं कि प्रोफेशनल जो मेंबर या किसी भी ग्रुप से बिलोंग कर सकते हैं वो, ठीक है। और वो एक जगह कलेक्ट होते हैं, एक जगह इकट्ठे होते हैं, ठीक है। और उनका मकसद क्या होता है, उनका एम ये होता है कि भी जो भी एजुकेशनल जो ऑब्जेक्टिव जो है उसको अचीव करना, या कोई भी जो टॉपिक है, है ना, उस पे टॉपिक पे डिस्कस करना और उसकी जो प्रॉब्लम जो है उसमें जो इश्यू वगैरह है, है ना, उसको सोल्व आउट करना, ठीक है। तो इसमें अपन ग्रुप डिस्कशन कह, कह सकते हैं कि ठीक है कि नॉर्मल जैसे टेन मेंबर हो गए, ठीक है, तो वो क्या करते हैं अपने जो ग्रुप में जितने भी जो ग्रुप के मेंबर हैं वो सभी ग्रुप के मेंबर क्या करते हैं, अपनी आइडिया जो है, अपने जो व्यू पॉइंट जो है वो क्या करते हैं, सभी के सामने वो प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो ग्रुप के जो कह सकते हैं ग्रुप के जितने जो मेंबर हैं, है ना, सभी को अपॉर्चुनिटी होती है कि वो अपनी अपनी जो आइडिया जो अपने अपने आइडिया जो है, अपने जो व्यू जो है वो सभी के सामने प्रेजेंट करें और जो एक जो प्रॉब्लम जो है या ऑब्जेक्टिव जो है, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव जो है उसको अचीव करने में हेल्प करें, ठीक है। और इसमें काफ़ी सारे जो मेंबर अपन कह सकते हैं वो पार्टिसिपेट हो सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं है ना, ट्वेंटी से ज़्यादा नहीं कह सकते, अगर ज़्यादा है तो फिर वो अपन टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है वो इतना इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें जो लर्नर जो है, है ना, मतलब जो ग्रुप है उसमें एक लर्नर जो है, एक लीडर अपन जिसको टीचर कह सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो स्टूडेंट जो है वो स्टूडेंट बेस अपन कह सकते हैं, सेंटर्ड जो है इसमें किसको माना गया है, लर्नर को, ठीक है। Learner centred approach teaching learning जो प्रोसेस है, है ना, इसको माना गया है, ठीक है। दूसरी चीज़ इसमें अपन जो अपन कह सकते हैं जो लर्नर जो होते हैं, है ना, अपन टेन टू फिफ्टीन जो लर्नर मानते हैं या फोर या फाइव भी कितने भी हो सकते हैं, ठीक है। तो वो उनका जो इंटरेक्शन होता है फेस टू फेस जो है इंटरेक्शन होता है ना, इंटरेक्शन मतलब मतलब किसी भी टॉपिक को लेके, है ना, बातचीत करना या डिस्कशन करना, ठीक है। जैसे वर्ड जो है ग्रुप डिस्कशन, ठीक है, ग्रुप को आपका पता है, ग्रुप मतलब मोर देन टू पीपल है ना, मतलब दो से ज़्यादा जो पर्सन है वो एक जगह है अगर इकट्ठे हो रहे हैं, है ना। और डिस्कशन मतलब किसी भी टॉपिक जो कोई भी एक पॉइंट जो है, है ना, कोई भी जो थिंग है या कोई भी सब्जेक्ट जो है उनके बारे में या कोई भी प्रॉब्लम है, है ना, उनके लिए अपन क्या करते हैं, डिस्कशन करते हैं, ठीक है। अपने अपने आइडियाज़, अपने अपने जो व्यू जो है वो अपन एक दूसरे के सामने अपन बताते हैं, ठीक है। तो और किस लिए करते हैं वो, ताकि अपने एजुकेशनल जो ऑब्जेक्टिव जो है उसको अपन इजीली अचीव कर सके, ठीक है। तो ये हो गया इंटरेक्शन। सो ग्रुप डिस्कशन अपन किसको कहेंगे कि भी जो काफ़ी सारे जो मेंबर हैं एक जगह कलेक्ट होते हैं, ठीक है, और उनका एम होता है कि भी कोई भी जो एजुकेशनल जो ऑब्जेक्टिव जो है उसको अचीव करना, ठीक है। नेक्स्ट आगे अपन इसमें डेफिनेशन देखेंगे, ठीक है। डेफिनेशन जो फर्स्ट डेफिनेशन, इसमें तीन डेफिनेशन आपको बता रखी है मैंने, ठीक है। तो फर्स्ट डेफिनेशन देखेंगे, in group discussion a particular number of people meet face to face. मतलब ग्रुप डिस्कशन क्या होता है, पर्टिकुलर नंबर ऑफ पीपल, मतलब ज़्यादा नहीं कह सकते, पर्टिकुलर मतलब अपन कह सकते हैं, है ना, मोर देन टू और लेस देन ट्वेंटी, है ना। अगर ज़्यादा है तो थोड़ा सा इफेक्टिव नहीं रहेगा, जितने ज़्यादा मेंबर होंगे, है ना, मेंबर जितने ज़्यादा होंगे ग्रुप में, जो टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है वो उतना ही लेस इफेक्टिव होगा, ठीक है। जितने कम होंगे उतना ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा, ठीक है। तो एक group discussion is a particular number of people meet face to face, ठीक है, फेस टू फेस वो मिलते हैं, ठीक है, and through free interaction develop, share and discuss ideas. Face to face मिलते हैं और जो आइडियाज जो है, है ना, उनके बारे में डिस्कस करते हैं, आइडियाज शेयर करते हैं, अपने आइडियाज जो है उनको डेवलप करते हैं, और वो फ्रीली क्या होता है, इंटरेक्शन होता है सभी के बीच में, है ना, उनके थ्रू वो क्या कर सकते हैं, ग्रुप डिस्कशन वो कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी एजुकेशनल जो ऑब्जेक्टिव उसको अचीव कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट डेफिनेशन अपन एक और देखते हैं, ए डिस्कशन और exchange of view and thought among a group of people. मतलब एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है, है ना, एक ग्रुप है उसमें जितने भी जो पीपल है, है ना, उनके थ्रू अपने जो आइडिया जो है, व्यू जो है, उसके जो थॉट जो है उनको एक्सचेंज करना, है ना, या उनको लेके डिस्कस करना, ठीक है। एक्सचेंज मतलब अपने आइडिया जो है आप बताओगे, ठीक है। और जैसे ग्रुप में पाँच मेंबर है, फर्स्ट मेंबर ने बताया कि हाँ भाई ये मतलब ये टॉपिक है ना इस तरह से हो सकता है, इसमें फोर टाइप होते हैं, ठीक है। तो सेकंड जो है उसको ये नहीं करना चाहिए कि नहीं नहीं ये गलत है, आप बिल्कुल गलत बता रहे हो, नहीं कि हाँ हो सकते हैं लेकिन मैंने कहीं पाँच भी पढ़े इसमें, है ना, या थ्री भी पढ़े। तो फाइनल जो है, जैसे एक ने कहा फोर, एक ने कहा थ्री, एक ने कहा टू, ठीक है, तो सभी ने अपने अपने आइडिया जो है वो, वो क्या कर रहे हैं, अपने व्यू जो है वो अपने प्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। और एक्सचेंज भी कर लेते हैं इसमें कि भी हाँ आप जो करे वो सही है, है ना, आपने जो कहा वो मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ठीक है, या किसी भी टॉपिक को लेके वो डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है, उसको अपन क्या कहेंगे, ग्रुप डिस्कशन, ठीक है।
एक डेफिनेशन और देख लेते हैं अपन। Group discussion can be defined as three or more participant who have an agreed topic to discuss and share their views in all the aspect and present their views in the form of report to bigger gathering. मतलब ग्रुप डिस्कशंस क्या है, वो ये भी आपको थोड़ी देर पहले इंट्रोडक्शन बताएगा कि भी as a three or more participate, मतलब जिसमें दो या तीन से ज़्यादा जो मेंबर है वो पार्टिसिपेट करते हैं और who have agree topic to discuss, मतलब एक कोई भी टॉपिक है, है ना, उसको उस टॉपिक पे डिस्कस करने के लिए सभी मतलब पार्टिसिपेट करते हैं और सभी जो है एग्री होते हैं, ठीक है, कि भी हाँ मतलब इस टॉपिक को अपन डिस्कस करेंगे और सभी मतलब कह सकते हैं कि इफेक्टली इसमें अपन पार्टिसिपेट करेंगे और अपने जो व्यू जो है, अपने जो थॉट जो है वो अपन शेयर करेंगे, ठीक है। और नॉर्मली या व्यू कह सकते हैं शेयर करना या प्रेजेंट करना, सभी के सामने वो व्यू अपने अपने जो थॉट जो है, अपनी जो आइडिया जो है उनको प्रेजेंट करेंगे in the form of report to bigger gathering. In form of report मतलब एक, एक वे जो होता है उस वे में अपन उसको प्रेजेंट करेंगे ताकि अपन क्या कर सकते हैं, बिगर गैदरिंग मतलब एक स्पेसिफिक जो एजुकेशन जो ऑब्जेक्टिव है उसको अपन क्या कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका इंट्रोडक्शन। अब अपन देखते हैं इसमें या कह सकते हैं नॉर्मली कोई भी जो प्रॉब्लम है, है ना, जैसे अपन कोई भी ए, कोई भी एक कह सकते हैं कैंपस वगैरह हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, है ना, तो वहाँ पे प्रॉब्लम आ गई है, ठीक है, तो वहाँ पे जो एक मैन हेड है, है ना, उसको लग रहा है कि ये प्रॉब्लम अपन सोल्व नहीं कर पाते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए वो क्या करता है, जितने भी जो स्टाफ के जो मेंबर है उसके साथ मीटिंग रखता है, है ना, और उस मीटिंग का जो मेन एम होता है, है ना, वो प्रॉब्लम, प्रॉब्लम को सामने रखता है और उस प्रॉब्लम को लेके सभी अपने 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 आइडिया जो अपने अपने व्यू वो रखते हैं और वो एक फाइनली क्या करते हैं, उस प्रॉब्लम को सोल्व कर लेते हैं, उसका कोई ना कोई वो सोल्यूशन वो निकाल लेते हैं। तो उसके लिए जो भी एक्टिविटी जो होती है उसको अपन क्या कहेंगे, ग्रुप डिस्कशन, ठीक है। या नॉर्मली अपन कह सकते हैं इसमें सभी अपने अपनी जो राय देते हैं, है ना, ताकि उस प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन मिल सके, ठीक है, तो उसको अपन क्या कहेंगे, ग्रुप डिस्कशन, ठीक है। नेक्स्ट अपन इसके देखेंगे purpose, purpose of group discussion, ठीक है। तो वन बाय वन देखेंगे अपन। पर्पज जो है, it provide an opportunity for sharing information among the member of group. मतलब मेन पर्पज तो ये है कि भी ग्रुप के जो मेंबर है, है ना, उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो मतलब जो इन्फॉर्मेशन जो है, है ना, वो एक दूसरे को वो शेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये मतलब जैसे अपन लेक्चर जो मेथड है उसमें ऐसा नहीं हो सकता, इससे पहले अपन डेमोन्स्ट्रेशन देखा था उसमें भी इतना नहीं होता है कि वो सभी एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं। हाँ, टीचर जो है, है ना, कम्युनिकेशन हो सकता है, टीचर बिटवीन स्टूडेंट्स या टीचर बिटवीन लर्नर, ठीक है। वैसे लेक्चर मेथड है तो, लेकिन ग्रुप डिस्कशन में क्या होता है कि जितने पार्टिसिपेंट, जितने उसमें लर्नर या जितने स्टूडेंट जो होता है, जितने मेंबर होते हैं ग्रुप में, वो सभी के सभी क्या होते हैं, सभी के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी होती है। ये नहीं कि एक के पास ज़्यादा एक के पास कम, नहीं, सभी के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी होती है ना। उसमें दो टाइप के मेंबर होते हैं, एक तो हेड हो गया जिसको टीचर अपन कह सकते हैं, उसका इतना रोल नहीं होता है। ग्रुप डिस्कशन में टीचर का जो है रोल नहीं होता, इसलिए अपने देखा था इंट्रोडक्शन में इसमें सेंटर्ड कौन होगा, है ना, वो होगा लर्नर, मतलब स्टूडेंट जो है वो सेंटर्ड अप्रोच अपन कह सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट अपन इसमें बात करें, इसका जो पर्पज जो है वो है it help to gain knowledge, मतलब ग्रुप डिस्कशन के थ्रू या इसका पर्पज जो है अगर अपन देखें कि भी अगर नॉलेज आपको एक्वायर करना है, है ना, तो सबसे जो बेस्ट मेथड है वो है ग्रुप डिस्कशन, ठीक है। वैसे आपने देखा भी होगा या कहीं लिखा हुआ, ठीक है, group discussion is the best method for effective learning. अगर आप चाहते हो इफेक्टिव लर्निंग चाहते हो आप, है ना, इफेक्टिव लर्निंग जो टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है वो चाहते हो, तो उसके लिए सबसे जो बेस्ट मेथड है टीचिंग का वो है ग्रुप डिस्कशन, है ना। ग्रुप डिस्कशन जो है सबसे बेस्ट अपन कह सकते हैं, है ना। जितने टीचिंग के मेथड हैं वो सबसे बेस्ट जो है वो ग्रुप डिस्कशन, ठीक है। Then second जो अपन जैसे सेल्फ स्टडी को मानते हैं ना, सेल्फ स्टडी जैसे बेस्ट मानते हैं लर्निंग के लिए, ठीक है, तो वैसे ग्रुप डिस्कशन जो है वो टीचिंग का सबसे बेस्ट मेथड है, ठीक है। क्योंकि इसमें सभी स्टूडेंट जो है, इसमें ये नहीं कि भी ये स्टूडेंट है वीक है, ये थोड़ा इंटेलिजेंट है, नहीं, सभी के पास अपॉर्चुनिटी होती है, है ना। सभी को मौका मिलता है उसमें ग्रुप डिस्कशन में, सभी को बोलने का मौका मिलता है, सभी के आइडिया जो वो एक्सेप्ट किए जाते हैं, है ना। ये नहीं कि इग्नोर कर दिया, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अभी आगे अपन देखेंगे, है ना, इसके जो गाइडलाइन जो है अपन आगे देखेंगे। नेक्स्ट पर्पज इसका, it provide opportunity to attend group consortium, है ना। It provide opportunity to attend group consortium to gain and share necessary knowledge, ठीक है। मतलब ये क्या करता है कि भी ग्रुप जो है, है ना, उसको कंसोर्टियम मतलब क्या होता है कि कोई भी ग्रुप या ऑर्गेनाइजेशन जो होता है, ग्रुप का जो ऑर्गेनाइजेशन जो है या कंसोर्टियम मतलब एक जो कम्युनिटी जो है, जो भी जिस ग्रुप जो बना है, है ना, वो जो मेंबर जो है, मेंबर को एक अपॉर्चुनिटी मिलती है, जो ग्रुप क्या करता है, है ना, it provide opportunity to attend group consortium to gain knowledge, है ना। या इन कह सकते हैं कि अगर अपन नॉलेज एक्वायर करना है, है ना, तो उसके लिए जो अपॉर्चुनिटी देता है ये ग्रुप डिस्कशन एक मेंबर को, ठीक है। मतलब स्टूडेंट जो है उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है तो वो ग्रुप का जो भी कंसोर्टियम जो है, है ना, उसको अटेंड वो कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट इसका अगर अपन पर्पस देखें, It develop the skill of group development and group socialization in group members under the leadership of teacher. It develop the skill of group development. ये एक अपन कह सकते हैं कि जो ग्रुप के जो मेंबर जो है, मतलब जो स्टूडेंट जो लर्नर जो है आना, उसमें अपन कह सकते हैं उसके जो स्किल जो है उसको डेवलप करता है, ठीक है। मतलब ग्रुप जो डिस्कशन है, है ना, उसकी हेल्प से एक जो लर्नर जो है उसमें जितने जो लर्नर है ग्रुप के जो मेंबर हैं उसमें जो स्किल जो है या कह सकते हैं कि जो सोशलाइजेशन जो है, है ना, उस वो क्या होता है एक उसमें डेवलप हो सकता है, है ना, एक ग्रुप डिस्कशन की हेल्प से, है ना, under the leadership of teacher. और ये आपको मैंने अभी बताया कि टीचर का रोल है उसमें, वो लीड कर रहा है ना, लीडर है उसका, ठीक है। लेकिन टीचर का इतना रोल नहीं है। टीचर का काम है कि भी जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करना, उसको इंट्रोड्यूस करना, एक्सप्लेन करना, ठीक है, कि आज का अपना टॉपिक ये है, इसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। तो उसके बाद जो स्टूडेंट है वो अपने अपने पॉइंट जो है वो देते हैं, कुछ स्टूडेंट एक्सेप्ट करते हैं, कुछ स्टूडेंट जो है आर्ग्यूमेंट्स भी होते हैं इसमें, ठीक है। हाँ, उस टाइम अगर ज़्यादा ही आर्ग्यूमेंट हो रहे हैं तो टीचर जो है वो इंटरफेयर कर सकता है, है ना। और फाइनली जो है जैसे ग्रुप डिस्कशन एंड हो गया ग्रुप डिस्कशन का, ठीक है, तो उस टाइम एक समरी जो है प्रिपेयर करना वो एक टीचर का काम अपन कह सकते हैं, ज़्यादा रोल नहीं है इसमें। नेक्स्ट इसमें पर्पज अपन देखें, a variety of information may be learn in a short time. मतलब क्या है कि नॉर्मली ग्रुप डिस्कशन में अपन क्या कर सकते हैं कि भी जैसे कोई भी टॉपिक हो, है ना, फॉर एग्जांपल जैसे आप अकेले स्टूडेंट, आप घर पे बैठ के आप सिंगल जो स्टूडेंट है वो आप एक टॉपिक ले लो, है ना, कोई भी एक टॉपिक ले लो, है ना, ये टीचिंग का मेथड ही देख लो, ये ग्रुप डिस्कशन जो है टॉपिक यही देख लो आप, है ना, ये इससे पहले लेक्चर मेथड देख लो, आप सिंगल घर पे बैठ के लेक्चर मेथड है वो पढ़ो, है ना, तो आपको इसको लर्न करने में मिनिमम मैं बता रहा हूँ, मिनिमम जो है आपको थर्टी मिनट लगेंगी, है ना। ये लॉन्ग टर्म मेमोरी में अगर आप सेव करना चाहते हो, है ना, शॉर्ट टर्म मेमोरी हो सकता है आप इंटेलिजेंट हो पाँच मिनट में पढ़ दो, लेकिन लॉन्ग टर्म मेमोरी में जितने स्टूडेंट सभी, कुछ स्टूडेंट जिनको पाँच मिनट, किसी को वन आवर, मतलब अलग अलग, तो अपन एवरेज कर सकते हैं थर्टी मिनट, ठीक है, सिंगल स्टूडेंट के लिए। लेकिन इसी टॉपिक को जैसे लेक्चर मेथड है, इसी को आप जैसे दस स्टूडेंट है साथ में एक जगह बैठे, एक कह सकते हैं सर्किल है ना, सर फॉर्म में, और सब एक दूसरे का जो फेस टू फेस, मतलब एक दूसरे के सामने बैठ गए, ठीक है, और इस टॉपिक पे आपने डिस्कस किया लेक्चर मेथड पे, तो ये शायद मेरा जो एक्सपीरियंस जो कह रहा है कि आप जितने स्टूडेंट हो, चाहे वो आईक्यू लेवल कितना ही हो, चाहे इंटेलिजेंट हो, चाहे वीक हो, इस टॉपिक को आप लॉन्ग टर्म मेमोरी में आप मिनिमम जो है अपन कह सकते हैं टेन मिनट टेन मिनट या फिफ्टीन मिनट जो है फिफ्टीन मिनट में आप इसको अच्छे से लर्न कर सकते हो। हाँ इसमें कंडीशन है, सभी का इंटरेस्ट होना चाहिए, प्रॉपर अटेंशन होना चाहिए, ठीक है, सभी को अपने अपने व्यू पॉइंट देने चाहिए। ये नहीं कि चुपचाप बैठे हैं कि भैया ये बोल देगा ये बोल देगा, अपने को क्या है, अपन तो कमज़ोर हैं, अपन तो क्लास में पीछे बैठते हैं, अपन बोल के क्या करेंगे। नहीं, ऐसा नहीं, अगर सभी बोलेंगे है ना तो अपन कह सकते हैं कि वो टॉपिक आप 15 या 10 मिनट में आप इजीली लर्न कर सकते हो, लॉन्ग टर्म मेमोरी में आराम से सेव कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये हो गए इसके पर्पज। नेक्स्ट अपन देखते हैं इसमें guideline to conduct a group discussions. मतलब आप ग्रुप डिस्कशन कंडक्ट कर रहे हो, आप ग्रुप डिस्कशन करने जा रहे हो, कोई भी जो एक मेंबर जो है, काफ़ी सारे जो मेंबर हैं वो ग्रुप डिस्कशन कंडक्ट करने जा रहे हैं या ग्रुप डिस्कशन करने जा रहे हैं, तो उसके लिए जो गाइडलाइन या कह सकते हैं कि जो इंस्ट्रक्शन जो है, है ना, किस टाइप के जो इंस्ट्रक्शन जो है, किस टाइप के जो गाइडलाइन जो है वो एक ग्रुप के जो मेंबर या कह सकते हैं उसका जो लीडर जो होता है, टीचर जो है, उनको वो फॉलो करना चाहिए। मतलब इसमें किस टाइप की जो गाइडलाइन है वो आपको फॉलो करनी चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट गाइडलाइन अपन देखेंगे, there must be adequate and effective planning of the topic of discussion, ठीक है। तो ये अपन टाइम जो काफ़ी हो गया, ठीक है, तो अपन गाइडलाइन जो है वो अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। Thank you.